Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICCA ARABIAN T20 LEAGUE की सेकंड प्लेट सेमीफाइनल की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Emirates NBT CKT club versus Mideast Metals के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर असम टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे, रवांडा टी टेन के वीडियोस मिलेंगे और साथ ही में वुमेंस प्रीमियर लीग हम लोग पूरी कवर कर रहे हैं और उसका वीडियो भी आपको ऑलरेडी अपलोडेड है, तो यूट्यूब पर जाके आप लोग ऑलरेडी इनको सर्च कर सकते हो। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को नौ बजे सॉरी आठ बजकर तीस मिनट पर, तो सॉरी गाइस, यहाँ पर रात की ये मैच रात को आठ बजकर तीस मिनट पर, रेगुलर यहाँ पर नौ बजे होता है, तो रात को आठ बजकर तीस मिनट पर आईसीसी एकेडमी दुबई यूएई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, काफ़ी ज़्यादा रन बनते हैं यहाँ पर, इवन दो सौ के आंकड़े आंकड़े कई बार पार हो चुके हैं। और आपको प्लेट सेमीफाइनल के बारे में बता दूं कि ये जो मैच होने वाली है प्लेट सेमीफाइनल होने वाली है। यहाँ पर क्या होता है ना, जो टॉप की चार टीमें जो रहती है ना, उनके, उनके बीच में क्वालिफायर यानी कि सेमीफाइनल खेली जाती है। और जो टीमें क्वालिफायर नहीं हुई, जो नीचे से नीचे से जो ऊपर आती है, यहाँ से चार टीम जो बचती है ना, जो क्वालिफायर नहीं हुई, उनकी भी एक क्वालिफायर मैच खेली जाती है हारी हुई टीमों की। तो वही है कि उनकी एक सेमीफाइनल मैच है ये। और बात करें एवरेज यहाँ से एक सौ पचास के प्लस आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है, तो I think यहाँ पर टीम टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले ऐसे ईसीसी की बात करते हैं, सात मैच खेली, छः मैच जीती, एक मैच हारी है। ओपनिंग में कौन है, तो मोहम्मद शाहिर यूसुफ और यहाँ पर अनुज ठाकुर दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। शाहिर यूसुफ का ओवरऑल शुरुआत अच्छी रही थी, यहाँ से उनतीस, अठारह और अड़तालीस जैसे स्कोर किए थे। पिछली दो मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। इनके अलावा ऐसे अनुज ठाकुर की बात करें तो अनुज ठाकुर ने thirty seven, thirty eight, sixty seven, sixty nine जैसी शुरुआत की थी। बैटिंग सेक्शन से अच्छी चॉइस है, हम लोग इनके साथ कंटिन्यू करेंगे। हालांकि लास्ट मैच के अंदर छः रन किए थे, इसके पहले भी यहाँ पर एक रन किया था, तो पिछली दो मैच के अंदर इन्होंने भी कुछ खास नहीं किया है। तो दोनों की यहाँ पर शुरुआत अच्छी थी, लेकिन दोनों ही लास्ट मैच के अंदर कुछ खास नहीं कर पाए दोनों मैच के अंदर। तो फिर भी यहाँ पर चॉइस तो है, मैं यहाँ से अनुज ठाकुर को, को नहीं छोड़ूंगा, लेकिन शाहिद यूसुफ के ऊपर आप लोग रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। अनुराधा एकानायके की बात करूँ तो इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा, इन्होंने ओपनिंग भी करवाई, वन डाउन भी खेले, नीचे भी खेले, लेकिन परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा, तो इनको तो मैं सजेस्ट नहीं करता, इनको आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करिएगा। बाकी लहीरू मालवाटा का परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट के अंदर गजब का रहा है, अस्सी रन चौंसठ रन, तो पिछली दो मैच के अंदर तो भाई साहब ने यहाँ पर कमाल किया हुआ है। इसके पहले भी इन्होंने यहाँ पर फोर्टी टू रन की पारी खेली थी, ज़बरदस्त प्लेयर है, वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, डेफिनेटली लेके जाओगे। इनके अलावा ऐसे शाहजहान शाहजहान एम हसनैन की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर छब्बीस किए, इसके पहले 184 मैचेस खेले हुए जहाँ पर इकतीस की वजह से तीन हज़ार पाँच सौ बत्तीस रन है, एक सौ बाईस विकेट है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऐसे राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। ओवर्स तो करवाई नहीं अभी तक तीन मैच के अंदर, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से छब्बीस रन जरूर किए थे, तो डिफरेंशियल में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी यहाँ पर चरू का रविन और मुजम्मिल चरण दोनों इंपॉर्टेंट है और दोनों को लेके जाइएगा, क्योंकि ये बॉलिंग तो पूरी करवा ही रहे, इवन बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। हालांकि अभी तक बैटिंग से दोनों ही ने कुछ खास नहीं किया है। मुजम्मिल चरण ने एक इक्कीस रन की पारी खेली हुई है, यहाँ पर चरू का रविन ने यहाँ पर सत्रह रन की पारी खेली हुई है, बाकी दोनों का भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा। इनके अलावा ऐसे Akhlaq Haider very important pick, अभी तक ये जितनी मैच खेली ना सारी मैच के अंदर हमारे कप्तान रह चुके हैं। परफॉर्मेंस देख सकते हो आप लोग यहाँ पर, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, दो विकेट, लास्ट मैच के अंदर इकतीस रन और एक विकेट, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक और एक बार फिर से हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है। इनके अलावा ऐसे मोहम्मद इस्माइल की बात करूँ तो कंसिस्टेंट है, हर एक मैच के अंदर विकेट्स निकाल रहे हैं, तो डेफिनेटली हम लोग एज अ प्लेयर लेके जाएंगे। इस प्लेयर के ऊपर भी आप लोग चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का रिस्क ले सकते हो। बंदे ने ज़बरदस्त विकेट्स निकाली यहाँ पर, चार विकेट, दो विकेट, पिछली दो मैच की बात करो तो तीन विकेट और यहाँ पर दो विकेट निकाली हो, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा यहाँ पर इस्माइल लेके जाना है। इनके अलावा ऐसे मोहम्मद यासिर पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, विकेट्स भी लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, इनके अलावा ऐसे सारी मैच के अंदर विकेट्स निकालते हुए आ रहे हैं, तो इनको भी हम लोग एज अ प्लेयर लेके जाएंगे और टीम के कप्तान भी है, भरोसा इनके ऊपर रहेगा। इनके अलावा ऐसे मोहम्मद इमरान आईवी बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा, क्योंकि कभी कभी ओवर्स करवाते, रेगुलर ओवर्स करवाते नहीं है। स्टार्टिंग में यहाँ पर यासिर और इस्माइल देथ, उसमें इस्माइल के साथ मुजम्मिल चरण देथ में आए थे। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स, उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाना है आपको, telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें ऐसे मिडिस्ट मेटल की, जो कि सात मैच खेली, पाँच मैच जीती, दो मैच हारी है। ओपनिंग में कौन है तो सनाउल हक भट्टी और यहाँ पर खुर्रम ख्वाजा दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और बात करें सनाउल हक भट्टी की तो पच्चीस और अट्ठाईस जैसे स्कोर किए, लास्ट मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। ओवरऑल आंकड़े अच्छे हैं और रेगुलर ओपनिंग भी करवाता है, तो चाहो तो इनको आप लोग एज अ प्लेयर लेके जा सकते हो। बाकी खुर्रम ख्वाजा अभी तक जितनी मैच के लिए सारी मैच के अंदर हमारे कैप्टन रह चुके हैं, एक विकेट, तीन विकेट, विकेटलेस, यहाँ से पच्चीस रन के साथ चार विकेट, बत्तीस रन के साथ दो विकेट, छियालीस के साथ दो विकेट, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट। और आगे भी मेरे लिए यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए परफेक्ट चॉइस यहाँ पर खुर्रम ख्वाजा है, तो इनको लेके जाएंगे। इनके अलावा से फैज़ान अवान ने लास्ट मैच के अंदर इकहत्तर रन किए थे। देखो लास्ट मैच के अंदर ये हमारे लिए ट्रम्प कार्ड था, इनको हमने लिया था एज अ प्लेयर, जो कि बहुत ज़्यादा रिस्की था, लेकिन इकहत्तर रन करके हमको वन साइडेड विनिंग करवाया था। तो एक बार फिर से शायद हम लोग इनके साथ कंटिन्यू करेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन से जार मोहम्मद को बिल्कुल मिस नहीं करना है, क्योंकि ये कंसिस्टेंट रहा है पूरा यहाँ से sixty eight, twenty eight, forty five, twenty seven और फिफ्टी सिक्स ऐसे स्कोर किए हुए, डेफिनेटली लेके जाएंगे। अली अनवर यहाँ पर आपको बैटिंग सेक्शन से दिखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट पिक, पिछली सारी मैच के अंदर विकेट्स निकालता आ रहा है। इवन ये बैटिंग भी काफ़ी तगड़ी करवा लेता है, हालांकि बैटिंग से अभी तक कुछ खास किया नहीं, लेकिन कभी भी बड़ा परफॉर्मेंस कर सकता है, तो इनको आप लोग लेके जा सकते हो। इरफान अशरफ को एज अ डिफरेंशियल में आप लोग लेके जा सकते हो। पिछली दोनों मैच के अंदर ऐसे तीस और इक्कीस जैसे दो अच्छे स्कोर किए हुए, तो भरोसा कर सकते हो। इनके अलावा ऐसे Mannan Siddiqui very important pick definitely लेके जाओगे। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट, इसके पहले छत्तीस रन, इसके पहले यहाँ से पचपन रन किए थे, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ऐसे मन्नन सिद्दीकी लेके जाना है। Tehran Khan very important pick definitely लेके जाओगे। इवन यहाँ पर इस बंदे को भी आप लोग वाइस कैप्टन कैप्टन वगैरह कर सकते हो। देखो मेरा कॉम्बिनेशन हमेशा रहता है यहाँ पर खुर्रम ख्वाजा कैप्टन और तेहरान खान वाइस कैप्टन, ये मेरा कॉम्बिनेशन हमेशा रहता है। लेकिन आज की मैच के लिए शायद मैं अखलाक हैदर को वाइस कैप्टन करूंगा, लेकिन आप लोग यहाँ पर तेहरान खान को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। मोहम्मद आसिफ ओके ओके रहेंगे, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। अयूब को आप लोग ट्राई कर सकते हो, पूरी ओवर्स करवा रहा है, विकेट्स भी निकाल रहा है, यहाँ पर तीन विकेट निकाली, दो विकेट निकाली, तो इसको आप लोग एज अ डिफरेंशियल में लेके जा सकते हैं। इवन स्मॉल लीग में भी लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी कैसर यहाँ पर विकेट टेकर गेंदबाज है और नॉकआउट जैसी मैचेस के अंदर हमेशा अच्छा करता है, तो इनके ऊपर आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हो। स्टार्टिंग में यहाँ पर कौन है, तो अयूब है, तेहरान खान है स्टार्टिंग में। डेथ ओवर्स में यहाँ पर अली और अनवर के साथ मोहम्मद अयूब डेथ में आए थे। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टेट्स, इनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाना है आपको, telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे सनाउल हक भट्टी और आ, को लेके जा रहे हैं हम लोग। यहाँ से सनाउल हक भट्टी की जगह पर आप लोग ऐसे शाहिर को भी ले सकते हो, लेकिन दोनों में से किसी एक को लेना है। सनाउल हक भट्टी थोड़े से रिस्की रहेंगे, बाकी ज़्यादातर पब्लिक यहाँ पर शाहिर के साथ जा रही है, तो आप लोग ऐसे शाहिर को भी लेके जा सकते हो और ओवरऑल इनका परफॉर्मेंस अच्छा भी है तो भरोसा भी कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर हैदर है, इनके साथ ही ऐसे ठाकुर है और जार मोहम्मद है। ठाकुर की जगह पर हम लोग ऐसे फैजान अवान को ले सकते हैं, ये बदलाव कर सकते हैं। इनके अलावा ऐसे हम्माद अहमद खान अगर खेलते हैं तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको डेफिनेटली लेके जाओगे। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर खुर्रम ख्वाजा है, लहीरू मलवट्टा है, इनके साथ यहाँ पर अली अनवर है, सिद्दीकी है, मन्नन सिद्दीकी और यहाँ पर चरुका रवीन रहेंगे। यहाँ पर आप लोग मुजम्मिल चरण को भी ले सकते हैं, या फिर इनकी जगह पर आप लोग ऐसे ठाकुर को लेना चाहो तो ठाकुर को ले सकते हो, आपके ऊपर चॉइस है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर तेहरान खान, मोहम्मद इस्माइल रहेंगे। यहाँ पर आप लोग रवीन की जगह पर ऐसे अयूब को ले सकते हैं, यासिर को ले सकते हैं, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी हमारी कि खुर्रम ख्वाजा कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन यहाँ पर अखलाक हैदर रहने वाले हैं। इनके अलावा ऐसे अली अनवर को ट्राई कर सकते हो आप लोग एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए, तेहरान खान को ट्राई कर सकते हो। इन दोनों प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो आप लोग यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप का। बाकी मेरी टीम कुछ इसी तरह से ही रहेगी, याद रहे।
ये जो टीम है डेमो है। फाइनल आपको कहाँ पर मिलेगी? तो फाइनल मिलेगी आपको टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा और टेलीग्राम का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन कर लो। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप तो, आप लोग टेलीग्राम में जाके सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करोगे at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। तो इसके लिए आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़ जाओ। बाकी आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो और अच्छे से अपने खुद की टीम बना के अच्छी खासी विनिंग करते रहो। देखो मैं रेफरेंस के लिए मेरी टीम तो देता हूँ, लेकिन आपको कॉपी पेस्ट बिल्कुल नहीं करनी है। अपने ऊपर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखो, कुछ बदलाव वगैरह करके अपनी खुद की टीम बना के अच्छी खासी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।